नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रोहिताश यादव। BONE BONE BONE, आज BONE ही चर्चा में ज़्यादा है क्योंकि आज Telegram पर देख रहा हूं सब BONE के पीछे पड़े हुए हैं। देखिए सब अकेला BONE ही अभी ऐसा है जिसमें आपको थोड़ा बहुत कुछ ट्रेंड ठीक ठाक दिखाई दे रहा है, बाकी तो सब देखिए फिलहाल नीचे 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 कुछ ऐसे ही लग रहा है। और आपका बीटीसी में क्या चल रहा है, बाइंग भी बीटीसी में चल रही है, उसके बाद भी पैनिक क्यों है मार्केट में। और आपका Bitgert और बीएनबी, इनमें भी कुछ हो सकता है या सिर्फ मामला ढीला ही रहेगा इनमें भी। चलो पहले लेते हैं BONE को, क्या आखिर BONE में क्या चल रहा है। देखिए सब BONE में जब ये 1.7 डॉलर तक गया उस टाइम मैं भी वेट कर रहा था कि आखिर देखूं इसमें क्या चल रहा है, क्या और जा सकता है। लेकिन जैसे इसमें थोड़ा सा डाउनफॉल शुरू हुआ तो 1.68 पर मैंने आपको एक Telegram पर मैसेज छोड़ा था कि आप 30 से 40% प्रॉफिट यहाँ बुक कर सकते हैं जो ट्रेडर टाइप के लोग हैं। देखिए जो लॉन्ग टाइम होल्डर के लिए रखे हुए हैं वो तो आप थोड़ा सा रुक सकते हैं। देखिए ये न्यूज़ें इसमें चलती रहेंगी, आती जाती रहेंगी। अभी क्या है, सिवेरियम को लेके बहुत कुछ कंफर्म तरीके से अभी बाहर नहीं निकला है। हाँ, रूमर जरूर आते हैं, उसी आधार पे आप देख रहे हैं कि BONE में एक आपको स्पाइक देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर शिबा इनु अभी भी वैसा का वैसा ही है। शिबा इनु में कोई भी आपको इसमें उठा पटक जिसे कहते हैं वो भी नहीं नजर आ रही। लेकिन हाँ, BONE में फिर भी आपको थोड़ा बहुत कुछ नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको ये बहुत क्लियर कट बोलूंगा कि कोई भी बड़ा ट्रांजैक्शन देखिए BONE में नहीं हो रहा है। BONE में जितना भी हो रहा है सब छोटा ट्रांजैक्शन हो रहा है। छोटे से मतलब ये है कि वही अपना जो छोटा इन्वेस्टर है, जैसे आप हो गए, मैं हो गया, और अपने जैसे छोटे छोटे जो पूंजी वाले लोग हैं, वो छोटा इन्वेस्ट आ रहा है। तो छोटे इन्वेस्टर की वजह से ही आप BONE में थोड़ा सा जो स्पाइक देख रहे हैं वो है। बाकी ये कहो कि इसमें कोई बहुत बड़ा इन्वेस्ट पीछे से आ रहा है वो अभी नहीं आ रहा है। क्यों? कि अब सबको ये पता है कि अभी सिवेरियम को लेकर कुछ भी पुख्ता भी निकला नहीं है। कुछ सिवेरियम को लेकर पुख्ता आ जाए, कंफर्म हो जाए कि हाँ जी अब ये फलानी तारीख को फुल एंड फाइनल है, तो ऐसा भी अभी नहीं है। क्या एक रूमर निकलता है उसके आधार पे आप ये सब देख रहे हैं। तो यहाँ आपको सिर्फ वही है ना कि देखिए पीछे का हिसाब भी थोड़ा सा देख के चलिए, आप ऑन चेन डाटा देख के चलिए। ऑन चेन डाटा देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पर क्या है कि पीछे से बड़ा इन्वेस्टमेंट कोई भी नहीं है, छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट की वजह से आप ये थोड़ा देख रहे हैं। तो यही देख के मैंने आपको क्लियर बोला था Telegram पर कि आप 30 से 40% या प्रॉफिट ले सकते हैं। और जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब ये 1.65 डॉलर पर अभी इसका प्राइस चल रहा है। भाई वीडियो पब्लिश होने के बाद थोड़ा बहुत ऊपर नीचे नीचे हो सकता है, लेकिन मैंने आपको 1.68 पर बोला था। जिस जिसने प्रॉफिट लिया एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आखिर किसने प्रॉफिट बुक किया है। थोड़ा सा इसके देखिए नीचे आने के चांस तो रहेंगे क्योंकि छोटा इन्वेस्टर यहाँ इन्वेस्ट करता है तो पैनिक भी बहुत जल्दी लेता है। तो यहाँ थोड़ा सा वेट करें और प्रॉफिट कभी भी देखिए पूरा 100% बुक नहीं किया जाता। इसको भी आप एक तरह से जैसे एसआईपी आप जब कोई भी चीज़ परचेज करते हैं तब करते हैं, तो आप उसी तरीके से आप इसमें भी प्रॉफिट ले सकते हैं, 25% फिर 30% फिर 40%, इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप देखते जाइए मार्केट में क्या कंडीशन है, उसके हिसाब से आप प्रॉफिट लेते जाइए। क्योंकि देखिए प्रॉफिट लेंगे तो कुछ आपकी जेब में आएगा जरूर। यहाँ पर देखिए बीएनबी, मार्केट की जो भी सिचुएशन है, मार्केट में ये मान लीजिए बीटीसी आपका भी उनतीस हज़ार छः सौ चल रहा है, ये केवल एक मैनिपुलेशन था। बाकी देखिए पीछे से मार्केट में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों न्यूज चल रही हैं। वो मैंने आपको मॉर्निंग के वीडियो में बता ही दिया था कि भाई माइक, माइकल सेलर की जो कंपनी है वो आपकी बाइंग कर रही है, इधर जो आपका ब्लैक रॉक है उस पर कहीं ना कहीं छानबीन शुरू हो रही है, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो रहे हैं चाइनीज इन्वेस्टमेंट की वजह से। तो क्या है कि दोनों चीज़ें चल रही हैं, इसलिए मार्केट यहाँ कंफ्यूज भी रहेगा। बेशक माइकल सेलर देखिए बाइंग कर रहे हैं, लेकिन मार्केट में अभी भी वो बहुत ज़्यादा कोई पॉजिटिव सेंटीमेंट नहीं बना सकते। यहाँ आप देखिए बाइंग की तो देखिए माइकल सेलर के अलावा देखिए टेथर ने भी लगभग जो है आपका दो हज़ार तीन सौ दस बीटीसी को खरीदा है इस क्वार्टर में। तो बाइंग पीछे चल रही है, लेकिन क्या है कि जो पैनिक न्यूज साइड से आती है ना, ये कहीं ना कहीं मार्केट को फिर से पैनिक कर जाती है और मार्केट बस थोड़ा सा पंप डंप वाले सीन में रह जाता है। लेकिन यहाँ आपको मैं एक चीज़ बहुत क्लियर कट ये बोलना चाहूँगा कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो फिलहाल डाउन ट्रेंड है। आप यहाँ इसको अप ट्रेंड में ना मान के चलें। अप ट्रेंड आपका देखिए तभी शुरू होगा जब एसईसी के ये जो रोज रोज के ड्रामे हैं ये थोड़े कम होंगे तब, क्योंकि रोज कहीं ना कहीं से एक लॉ सूट की बात आ जाती है या किसी को डीलिस्ट करने की बात आ जाती है। यहां पर देखिए यूनिस्वैप इसने जो है HEX इसको अपने यहां से डीलिस्ट कर दिया है। अब ये बात मैंने आपको कल के वीडियो में क्लियर कट बोली थी कि HEX को एसईसी ने लॉ सूट भी किया, यानी कि सू किया हुआ है, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं अब ये HEX जो है खतरे में आ गया है। कहीं ना कहीं ये HEX की देखिए मुश्किलें अब बढ़ती जाएंगी, और वो भी किस इसके केवल एक जो अपना इसका जो फाउंडर है, जो डेवलपर है, उसकी वजह से। उस पर केवल उसका जो आजकल चीज़ें वायरल हो रही हैं वो ये है कि भाई वो कुछ अपनी पर्सनल नीड्स की चीज़ें खरीद रहा है HEX के पैसे से, यानी इसके फंड को वो अपनी पर्सनल चीज़ों में इन्वेस्ट कर रहा है। इन्वेस्ट क्या कर रहा है, वो एक तरह से उल जलूल खर्च कर रहा है। बहुत सारी पिक्स वगैरह भी आज देख रहे हैं आप Twitter पर ट्रेंडिंग में है, उसकी पिक्स, कुछ गाड़ियां हैं, लग्जरी गाड़ियां ले रहे हैं, कुछ ब्रांड्स वगैरह वो और भी कुछ खरीद रहा है। तो वो क्या है कि ये सब प्रोजेक्ट से बाहर की चीज़ें हैं, तो इस वजह से एसईसी ने उसको सू किया। और आज उसके बारे में कौन न्यूज आगे निकल के कि साहब यूनिस्वैप ने अपने यहाँ से उसको डिलिस्ट करने का फरमान जारी कर दिया। तो देखिए ये चीज़ें पीछे से आ रही हैं। ऐसी चीज़ें जब तक देखिए निकलती रहेंगी तब तक कहीं ना कहीं जो मार्केट में आपका जो एक पॉजिटिव सेंटीमेंट बनना चाहिए वो शायद ना बने। तो आप थोड़ा सा यहाँ पर अलर्ट भी रहिए, क्योंकि ये चीज़ें भी आपके सामने आना बहुत ज़रूरी है। देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव हम दिखाते रहें उससे भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, इन चीज़ों से ज़्यादा फर्क पड़ेगा जो आप बैकग्राउंड में चल रहा है। अब बीएनबी क्यों यहाँ पर थोड़ा सा आपके हालात अच्छे रह सकते हैं। बीएनबी में देखिए दो टोकन्स की कल लिस्टिंग की बात आई, तो अब उनमें क्या है कि स्टेकिंग है भाई, बीएनबी में आप जितना स्टेक करेंगे उसके हिसाब से आपका एलोकेशन वगैरह जो भी है। तो यहाँ स्टेकिंग के प्राइस देखिए बीएनबी कहीं ना कहीं एक्सचेंज पे आएगा। अब एक्सचेंज पे आएगा तो देखिए बीएनबी के प्राइस में आपको हल्का फुल्का थोड़ा सा ट्रेंड ठीक ठाक नजर आ सकता है।
लेकिन यहाँ अगर मान लीजिए कोई बीटीसी में और कोई डंप टाइप की और चीज़ क्रिएट हुई तो बीएनबी हो सकता है आपका बीएनबी भी दोबारा से फिर एक डाउन ट्रेंड में आ जाए। लेकिन यहाँ मुझे बीएनबी में थोड़ा सा हिसाब ठीक नज़र आता है जो मार्केट में चल रहा है उसके अकॉर्डिंग, और वो भी अभी दो दो टोकन एक साथ आ रहे हैं binance के लॉन्च पूल पर, इस वजह से और थोड़ा सा इसमें हिसाब ठीक रह सकता है। Bitgert, इसके बारे में लोग पूछ रहे हैं भाई क्या करना चाहिए। मेरे भाई देखिए Bitgert में फिलहाल मुझे तो कोई ज़्यादा की उम्मीद है नहीं। हर एक्सचेंज लिस्टिंग की बात भी ये कर ही रहे हैं, लेकिन जो मार्केट की चीज़ें चल रही हैं वो भी ध्यान रखनी पड़ेंगी। अब मुश्किल यही है कि इन्होंने जो एक तो टाइम चुना, ये टाइम कहीं ना कहीं गलत था। देखिए आप इतना पैसा प्रमोशन पे खर्च कर रहे हैं तो आपको एक टाइम अच्छा रखना चाहिए था जब आपका वो कहते हैं चारों तरफ पॉजिटिव सेंटीमेंट होते। सेंटीमेंट तो आपको उतने पॉजिटिव है नहीं। दूसरा, आपके खुद के प्रोजेक्ट में भी वो वाले डेवलपमेंट नहीं नजर आ रहे जो कम्युनिटी चाहती है। आप डेवलपमेंट जरूर कर रहे हैं, लेकिन ऐसे डेवलपमेंट कर रहे हैं जहां पर पैसा सिर्फ बाहर जा रहा है, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में पैसा नहीं आ रहा है। तो प्रोजेक्ट में जब तक पैसा नहीं आएगा, देखिए प्रोजेक्ट ग्रो नहीं करेगा, और प्रोजेक्ट ग्रो करने के लिए आपको प्रोजेक्ट में पैसा लाना पड़ेगा। तो उस हिसाब से देखा जाए तो देखिए Bitgert में भी Lovely inu जैसा हाल हो सकता है। देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Lovely inu या Bitgert एक जैसे हैं, दोनों अलग हैं, लेकिन फिलहाल आप एक चीज़ यहाँ नोटिस कीजिए कि दोनों एक ही ट्रैक पे चल रहे हैं, सो हूबहू एक ही ट्रैक दोनों ने अपना रखा है। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा की उम्मीद ना करें अभी फिलहाल जो हिसाब है। हाँ, ये अगर Lovely inu से अपने आप को अलग रखेंगे तो मे बी इनकी कुछ रेपुटेशन बनी रहेगी। अगर ये Lovely inu के ट्रैक पे चलते रहेंगे तो इनकी भी इमेज एक दिन Lovely inu जैसी हो जाएगी, जिसको आज लोग स्कैम प्रोजेक्ट बोलते हैं। तो Lovely inu का तो हाल आपने देख लिया, वो कहां से कहां जा रहा है। अब Bitgert में ठीक है, देखते हैं इनके प्रोजेक्ट कैसा आगे चलता है। अगर Lovely inu को कॉपी करेंगे फिर तो इसका भी हाल खराब ही होना है। तो बेहतर है कि ये अपने ऊपर फोकस करें, अपने प्रोजेक्ट पर फोकस करें, बजाय इसके कि Lovely inu क्या कर रहा है या कोई दूसरा प्रोजेक्ट क्या कर रहा है। आपके प्रोजेक्ट की नीड आप अपने हिसाब से देखिए। तो यहाँ देखिए Bitgert में फिलहाल जो है जैसा है उसको होल्ड रखिए। मैं तो नहीं कहूँगा कि आप और इसमें पैसा डालें, क्योंकि पहले से ऑलरेडी आपका इसमें है, तो इसको आप उसी को होल्ड करके रखें। हाँ, उसमें एक अगर आपको यहाँ शॉर्ट टर्म में कोई प्रॉफिट मिलता है तो थोड़ा सा प्रॉफिट जरूर ले लें, उसके बाद फिर से जब डिप में आए फिर से बाय कर लें। लेकिन मैं इसमें नया पैसा डालने की अभी बिल्कुल भी आपको नहीं बोलूँगा कि आप इसमें कोई भी नया इन्वेस्टमेंट करें। तो ये थे कुछ अभी तक के मार्केट में जो चल रहे हैं अपडेट। बाकी देखिए अभी मार्केट में बहुत कुछ पॉजिटिव नहीं चल रहा है, मिक्स मैच चल रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप भी अपनी स्ट्रेटेजी को जरूर बनाएं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी अपडेट के साथ। नमस्कार।